आज मैं घर पे बनाने जा रही थी Dhaba Style dal makhani तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी recipe मैं आपके साथ भी शेयर करूँ। dal makhani बनाने के लिए ना कुछ टिप्स होते हैं जिनको अगर हम फॉलो कर लें तो dal makhani का कलर भी बिल्कुल डार्क नहीं होगा और वो बहुत क्रीमी भी बनेगी। तो दाल को मैंने रात में ही भिगोने के लिए रख दिया था। मिनिमम छः से आठ घंटे आपको दाल भिगोना ज़रूरी है। आपको ब्लैक उड़द दाल के साथ राजमा भिगोना है। वैसे तो जितनी आप ब्लैक उड़द लेंगे उसका एक चौथाई हिस्सा आपको राजमा लेना है। बाकी ये आपके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप कितना राजमा डालना चाहते हैं। आपको ज़्यादा पसंद है आप ज़्यादा डालिए। उसके बाद मैंने को इसको बॉईल करने के लिए रखना था तो मैंने दाल में मिलाया है कुछ लहसुन की कलियाँ, कश्मीरी लाल मिर्च, नमक, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो इलायची और दो तेज़पत्ता। उसके बाद मैं इसको कम से कम पाँच से छः सीटी लगाने के लिए रख दूँगी। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप बहुत ज़्यादा गला हुआ खाते हैं, बहुत ज़्यादा अगर आप चाहते हैं दाल गल जाए तो आप ज़्यादा लगा सकते हैं। छः सीटी लगने के बाद मैंने जब इसको चेक किया तो मुझे ये ठीक लग रही थी। उसके बाद मैंने इस प्रेशर कुकर को बंद करके दोबारा रख दिया ताकि इसमें जो थोड़ी बहुत भी स्टीम बची हुई है ना, उससे जो थोड़ी बहुत दाल है वो फिर से पक जाएगी। Then उसके बाद मैं बनाऊंगी टमाटर प्यूरे। टमाटर को कुछ नहीं करना, आप अच्छे तरीके से धोने के बाद टमाटर के बड़े पीसेस काट के उसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लीजिए। आपको टमाटर के अंदर कुछ भी नहीं मिलाना। आपने नॉर्मली dal makhani खाई होगी तो आपको पता होगा कि उसके अंदर हमारे ना कुछ भी पार्ट्स मुंह में नहीं आते, इसलिए टमाटर का थोड़ा फ़ाइन पेस्ट होना चाहिए। Then मैंने पैन गरम करा। पैन में पहले मैंने डाला है तेल, क्योंकि मैं बटर पहले डालती थी ना तो बटर जल जाता और हमें बटर को जलने नहीं देना क्योंकि मक्खन का टेस्ट आना चाहिए। Then मक्खन पूरा गला भी नहीं था, मैंने तभी अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया ताकि मक्खन बिल्कुल भी ना जले। अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा लिक्विड डालिएगा। उसके बाद उसमें मैंने सेम टाइम पे ही कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया। कश्मीरी लाल मिर्च इसलिए क्योंकि जो dal makhani का कलर है ना वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है dal makhani में। जैसे ही लाल मिर्च को ज़्यादा आप जलाइएगा नहीं, तुरंत मैंने उसके अंदर टमाटर प्यूरे डाल दिया। आप देखिए मेरा टमाटर का जो प्यूरे है ना वो कितना फाइन पेस्ट मैंने बनाया है। बस ऐसा ही आपको बनाना है सो that आपका टेक्सचर जो है, दाल जो है वो बहुत ही क्रीमी दिखे और खाने में भी लगे। Then जैसे ही टमाटर का पानी थोड़ा सा रिलीज़ हुआ उसके बाद मैंने इसमें डाला dal makhani मसाला। आपके पास है तो डाल दीजिए, अगर आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल हल्दी मिर्च, गरम मसाला, धनिया पाउडर वो आप डाल सकते। उसके बाद मैंने उसमें डाला थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च, थोड़ा सा मैंने बचा दिया बाद के लिए। और मैंने अपनी दाल को ना थोड़ा सा घोट दिया था, थोड़ा ही सा घोटा है, ज़्यादा नहीं क्योंकि ज़्यादा मैशी भी अच्छी नहीं लगती। और दाल को मैंने टमाटर वाले मसाले में मिला दिया। अब यहाँ से शुरू होता है मेन dal makhani बनाने का मेथड, क्योंकि आप दाल को जितना अच्छा पकाएंगे ना आपकी dal makhani उतनी ही अच्छी लगेगी। देखो अभी तो आपको देख के ऐसी फीलिंग आ रही होगी कि ये दाल है, अभी वो आपको dal makhani वाला लुक नहीं दे रखी। तो इसको आप पकाते रहिए। मैंने काफ़ी देर पकाने के बाद जब मुझे ऐसा लगा ये काफ़ी हद तक गाढ़ी हो गई है, क्रीमी टेक्सचर इसका आ चुका है, तो उसके बाद मैंने इसके अंदर बटर डाला है और मैंने इसके अंदर लिक्विड क्रीम डाली है, थिक क्रीम नहीं डाली है, सो that ये अच्छे तरीके से दाल के अंदर मिक्स हो जाए। उसके बाद मैंने इसमें डाला कसूरी मेथी और मैंने इसको उसके बाद अच्छे से फिर से पकाया है। और थोड़ी देर के बाद कम से कम 20 मिनट पकाने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये आ गया है दाल का टेक्सचर।
ये है हमारी एक्चुअल dal makhni, जो कि दिखने में भी बिल्कुल सेम है और खाने में तो आप बस पूछिए मत, इसका कितना अच्छा टेस्ट था। आप एक बार इस recipe को ट्राई करिए। I am sure कि ये recipe आपको पसंद भी आएगी और आपको ना इसका टेस्ट भी बिल्कुल dal makhni वैसा लगेगा। इसके बाद ना शायद आप बाहर खाना पसंद ही नहीं करेंगे, आप ये सोचेंगे कि मैं घर पे बना लेती हूँ। इसको मैंने सर्व किया था हरी वाली चटनी, लच्छे वाले प्याज और एक लच्छा पराठा के साथ। एकदम ऑसम डिनर था।